Welcome traders, इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमने जो APOLLOHOSP का intraday अलर्ट आज दिया था, सो बेसिकली 27 ऑफ जून जो हमने प्रीमियम मेंबर्स को स्पेशली दिया था। तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे स्क्रीन पे हमने WhatsApp प्रीमियम में वो अलर्ट दिया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट देखोगे तो स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे हमें फोकस करना था बाई साइड पे above the red box and DR zone which is 5062। Similar ways आपको entry stop loss and target भी मेंशन की गई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट देखोगे तो यहाँ पे जो रेड बॉक्स था यहाँ पे हमें प्लान करना था and above the DR level. तो चलिए देखते हैं इस पर्टिकुलर ट्रेड के पीछे क्या साइकोलॉजी थी और क्यों हमें एक प्रॉपर वे में एक अच्छा टारगेट मिल जाता है इस पर्टिकुलर ट्रेड में। तो जैसे आप देख सकते हो ऑलमोस्ट एक फॉलो थ्रू हमें एक बिग टारगेट मिल जाता है टुवर्ड्स वीकली resistance लेवल। तो यहाँ पे हमने TradeClue पे APOLLOHOSP का 5 मिनट टाइम फ्रेम चार्ट लगाया हुआ है। मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये जो स्टॉक था ये हमने सिलेक्ट किया गया था हमारे AFTERMARKET ब्रेकआउट स्कैनर से। तो ये जो पर्टिकुलर AFTERMARKET स्कैनर है ये आपको एक दिन पहले ही स्टॉक सिलेक्ट करके दे देगा। मेनली जो सबसे अच्छे स्ट्रक्चर वाले स्टॉक्स होते हैं वो आपको प्रीमियम ग्रुप में दिए जाते हैं। तो यहाँ पे हमने APOLLOHOSP for the buy trade हमने प्लान किया था। अगर अभी आप चार्ट्स पे देखोगे तो हमारे पास मल्टीपल रेड बॉक्सेस थे और ग्रीन बॉक्सेस थे। अगर आप देखोगे फॉलो थ्रू मूवमेंट तो एक वन वे यहाँ पे बेरिश रैली चल रही थी for the last few days और यहाँ पे साइडवेज जोन हो चुका था। तो जब भी स्टॉक कंसोलिडेशन में आ जाता है तो हमेशा आप ये याद रखो कि या तो यहाँ पे ब्रेकआउट होगा या तो यहाँ पे ब्रेक डाउन होगा, बट प्रोबेबिलिटी हमेशा ब्रेकआउट की हाई रहती है क्योंकि ऑलरेडी बेरिश मूव आ चुकी है, तो नो डाउट कहाँ से तो आपको रिट्रेसमेंट आएगी, दैट इज प्रॉफिट बुकिंग आएगी। अगर आप देखोगे इस पर्टिकुलर जोन में तो यहाँ पे दो कंफर्मेशन थे आपके पास। तो यहाँ पे आपके पास जो था एक multiple confluence of OI levels था और प्लस यहाँ पे आपके पास मेनली एक साइकोलॉजिकल लेवल था जो कि है 5000 लेवल। तो ये 5000 लेवल बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल पे हमेशा जो रिटेल ट्रेडर्स होते हैं वो बाय पोजीशन क्रिएट करेंगे, होल नंबर है, राउंड फिगर है, तो हमेशा एक अप रैली आ सकती है इस पर्टिकुलर जंक्चर पे। नो डाउट आप कोई भी स्टॉक, अ, चेक कर लो या banknifty nifty भी चेक कर लो, जब भी प्राइसेस राउंड फिगर के आसपास होती है तो थोड़ी मूवमेंट आती है हमारे फेवर में। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये था कि जब भी फॉल आया यहाँ पे साइडवेज हो गया था और यहाँ पे हम इधर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन प्लान कर सकते थे, बट यहाँ पे आप देख सकोगे तो यहाँ पे रेड बॉक्स है एंड सिमिलर वेज यहाँ पे भी एक रेड बॉक्स है। तो रेड बॉक्स ये दर्शाते हैं कि यहाँ पे मेजर सेलिंग जोन्स है। तो यहाँ पे अगर सेलर्स ट्रैप हो जाते हैं तो ये आपका मेक और ब्रेक लेवल था जहाँ पे डीआर लेवल था और रेड बॉक्स था। सो इनिशियल जो रेड बॉक्स होता है वो हमेशा इंपॉर्टेंट रहता है। तो अगर एक बार ये ब्रेक हो जाता है तो इसकी प्रोबेबिलिटी हाई हो जाती है ब्रेक होने की। तो यहाँ पे नो डाउट अगर आप देखोगे मॉर्निंग मूवमेंट में जहाँ पे स्टॉक ओपन हो जाता है तो आप देख पाओगे तो stock structure has open near to the breakout level. तो जब भी prices near to the breakout level हो जाती है तभी ही इतनी बड़ी मूवमेंट होने की पॉसिबिलिटी हाई होती है। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट आप देखोगे तो डेली resistance से लेके वीकली resistance तक एक बड़ा गैप था, मतलब कोई भी लेवल नहीं था इस पर्टिकुलर जोन में यहाँ पे हर्डल बनने के लिए। और वैसे ही देख पाओगे तो यहाँ पे एक रॉकेट मूवमेंट हो जाती है all the way from DR to WR. तो यहाँ पे अगर intraday साइकोलॉजी देखोगे तो यहाँ पे एक रेड बॉक्स था एंड सेम वे यहाँ पे डेली resistance लेवल था। मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये दो लेवल्स के बाद कोई भी अपसाइड में कोई लेवल नहीं था हर्डल क्रिएट करने के लिए। और इसी के कारण अगर आप देख पाओगे तो ऑलमोस्ट फ्रॉम 50-62 जोन से लेके ऑलमोस्ट एक यहाँ पे 51-44 तक आपको up rally straight away within the very first hour हमें देखने मिल जाती है।
तो ये ब्रेकआउट हमेशा रैपिड होगा क्योंकि जैसे ही ये सेलर्स यहाँ पे ट्रैप हो जाएंगे तो आपको फॉलो थ्रू ब्रेकआउट जर्नी मिलेगी। मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर आप देखोगे तो ये पर्टिकुलर प्राइस जो था वो मॉर्निंग में near to the breakout level open हुआ है, मतलब जैसे ही ब्रेकआउट के नजदीक ही ओपन हुआ है। तो अगर एक्सट्रीम गैप अप या एक्सट्रीम गैप डाउन ओपन हो जाता है तो हमेशा आपका स्ट्रक्चर जो होता है वो खराब हो जाएगा और नो डाउट आपको पॉसिबल प्रॉपर वे में ट्रेड नहीं मिलेंगे। तो अगर आपको भी ऐसे ही प्रॉपर वे में ट्रेड करना है with proper levels and with proper trading psychology, so stay connected on TradeClue Premium. Till then do like and share this video with your fellow traders. Thank you.